गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 22 करेंगे जिसका सब्जेक्ट है इंग्लिश, क्लास आपकी टेंथ है और हम कौन सी पोएम कर रहे थे? First flight poem dust of snow हम कर रहे थे। ये किसके द्वारा लिखी गई है? रॉबर्ट फ्रोस्ट के द्वारा, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम इसको। ओके बच्चों, चलो स्टार्ट करने से पहले ज़रा मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बता देती हूँ। देखो बच्चा, हर संडे को आपका कॉम्बैट होता है, इस बार भी कॉम्बैट है लेकिन ये मेगा कॉम्बैट है। ओके, इसमें आप टू Crore वर्थ की स्कॉलरशिप जीत सकते हैं और आ, आपकी क्लास का जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब कुछ बच्चों को नहीं मालूम कि कॉम्बैट क्या होता है। कॉम्बैट एक तरीके का क्विज होता है जिसमें अप्रोक्स बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और ये बिल्कुल फ्री होता है, ठीक है। तो ये मैं आपको देने के लिए क्यों बोल रही हूँ, देखो एक तो ये फ्री है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली कि भाई फी पे करनी है एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपको कोड यूज़ करना है PURNIMA10, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। तो इसमें आपकी एनसीईआरटी मैथ और साइंस के क्वेश्चन आएंगे, तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपके कंसेप्ट बिल्डअप हो जाएंगे, आपने कितना गेन किया है, क्योंकि एनसीईआरटी से ही वर्कशीट होती हैं तो हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। तो उससे जब आप क्वेश्चन करके देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि आपने कितना कवर किया है। और साथ के साथ अगर आपका प्राइज आता है, यानी कि अगर आपका रैंक अच्छा आता है तो आपको बहुत सारे प्राइजेज मिल सकते हैं, टू Crore वर्थ की स्कॉलरशिप मिल सकती है। ग्यारह बजे रहेगा नाइन टेंथ का, बारह बजे रहेगा सिक्स सेवन्थ एट्थ का और इलेवन ट्वेल्थ का एक बजे रहेगा। तो आप एनरोल कर लेना, ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त को रहेगा ये, ठीक है। आप एनरोल कर लोगे ना तो आप भूलोगे नहीं। जैसे आप आज एनरोल कर लोगे तो आपको कल मैसेज आ जाएगा कि भाई जो कॉम्बैट है अभी स्टार्ट होने वाला है, अब तो पहले से ही एनरोल कर लो, क्योंकि हम कई बार ये सोचते हैं कि कल एनरोल कर लेंगे, कल ही है क्विज, तो पहले ही एनरोल कर लो ताकि आप ये टेस्ट दे सको। बच्चा आपकी टेंथ क्लास है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, तो आप ये क्विज ज़रूर देने वाले हो। ओके, हर संडे को एक छोटा सा टेस्ट देने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो मैथ और साइंस के एनसीईआरटी के क्वेश्चन होंगे और गलत होगा ना तो आपको वीडियो सोल्यूशन साथ के साथ मिलेगा क्वेश्चन, तो वो एक्सप्लेनेशन भी हो जाएगी कि आपने क्यों गलत किया और कैसे गलत हुआ। तो बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, आपको ज़रूर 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 अटेंड करना है। PURNIMA10 कोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो बच्चा चलो अपनी हम जो है वर्कशीट करते हैं। बहुत आसान सी वर्कशीट है, जस्ट एमसीक्यू की फॉर्म में दी हुई है, लेकिन इसका एक डीप मीनिंग है, ठीक है। कई बार हम सोचते हैं ना कि जैसे बिल्ली ने रास्ता काट दिया, ये हो गया, अपशगुन हो गया, कौवा दिख गया, कौवा बोल रहा है, टाइप ऑफ ऐसे देखते हैं ना हम, तो ऐसे चीज़ों को हम नेगेटिवली ले लेते हैं। यहाँ पे जो पोएम है ना वो आपको नेगेटिव चीज़ों का पॉजिटिव मीनिंग सिखा रही है, ठीक है। On the basis of your reading of a poem attempt the following question. तो यहाँ पे अटेम्प्ट करना है, हम पहले ही समझ चुके हैं इस पोएम का, पिछली वर्कशीट में हमने देखा था कि क्या मतलब है। तो चलो समझो इस चीज़ को कि देखो स्टेंजा वन में the way a crow shook down on me, जैसे ही मतलब जो ऑथर होता है अननोन रीजन से वो थोड़ा परेशान होता है, तो क्या हो रहा होता है वो जब वो हेमलॉक ट्री के नीचे से गुजरता है, तो जो हेमलॉक ट्री होता है ना एक जहरीला पौधा होता है, पेड़ होता है एक्चुअली तो उस पर कौवा बैठा होता है तो जब वो वहाँ से गुजर रहा होता है ना तो उसके ऊपर स्नो गिर जाती है थोड़ी सी तो उसी से ना उसका जो मूड होता है ना वो बहुत लाइटन हो जाता है, यानी कि उसका वो मतलब खुश हो जाता है, उसका मूड जो था, जो जो परेशान था वो ये नहीं बताया गया है पोएम में कि किस वजह से परेशान था, लेकिन वो परेशान था, ठीक है ना, और अपना जो दिन था वो रिग्रेट में गुजार चुका था, लेकिन जब जो स्नो गिरती है ना तो नेचर जो होता है ना उसके मूड को क्या कर देता है, हील कर देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे what does the snow represent here, snowflakes represent, देखो गिरती तो स्नोफ्लेक ही है, यानी कि छोटे से डस्ट पार्टिकल ही गिरते हैं उसके ऊपर, लेकिन यहाँ पे पूछा क्या गया है कि रिप्रेजेंट किस चीज को कर रहा है यहाँ पे स्नो, ठीक है, स्नोफ्लेक को, कोल्ड वेदर को नहीं, यहाँ पे see healing power of nature को रिप्रेजेंट कर रहा है कि किस तरीके से एक छोटे से स्नो ने उसके मूड को लाइटन किया। How did poet react to the dust of snow falling on him, किस तरीके से रिएक्ट किया। देखो क्वेश्चन कैसे करते हैं, इसको एलिमिनेशन मेथड कहते हैं। जो आपके पहले ही ऑप्शन जो होते हैं ना, जो गलत होते हैं, वो हम पहले ही काट लेते हैं। देखो टायर्ड तो नहीं फील किया था उसने, उसने खुश फील किया था, गुस्सा भी नहीं आया था, फ्रस्ट्रेटेड भी नहीं था, तो इनमें से रिलीव्ड, हैप्पी, रिलैक्स में से आ सकता है। तो देखो हम का जिसमें थ्री ऑप्शन है वो काट दिया, टू ऑप्शन है वो काट दिया, थ्री ऑप्शन है वो काट दिया, ठीक है ना। तो हमारे पास बचा क्या, एक ही ऑप्शन बचा, वन फाइव सिक्स आंसर आ गया हमारा। Okay, what does the poet not think about the nature, इसमें से पोएट क्या नहीं सोच रहा था ये आपको लिखना है। तो यहाँ पे पोएट क्या नहीं सोच रहा था, इट हील्स, हाँ ऐसा तो सोच रहा था कि भाई नेचर जो है, नेचर के बारे में वो हील कर सकता है। It saddens, it's a source of joy, it inspired to be positive, तो वो ये नहीं सोच रहा था कि वो uh, मतलब उदास कर सकती है, ठीक है। Which word describe the poet's mood at the end of stanza two, तो वो क्या कहता है यहाँ पे देखो, has given my heart a change of a mood, यानी कि उसका जो इरिटेटेड तो वो नहीं था, पहले वो काटेंगे, ठीक है। प्रिजर्वेंट भी नहीं था, यानी कि जैसा था वैसा नहीं था। डिलाइटफुल था, मतलब खुश हो गया था। ग्रेटफुल क्या होता है, थैंकफुल था वो। ग्रेटफुल यहाँ पे आ, या तो ये होगा या ये होगा, ठीक है ना, मतलब हमारे दो ऑप्शन बचे। पहले मैं आपको क्या सिखा रही हूँ कि जो ऑप्शन नहीं होते हैं वो क्या करने हैं, क्या करने हैं, क्योंकि वो सैड था तो सैड से क्या हो गया, खुश हो गया वो, ठीक है, डिलाइटफुल हो गया, खुश हो गया, उसके मूड को चेंज कर दिया। What idea is the poet trying to convey through the poem dust of a snow, ठीक है। डस्ट ऑफ स्नो में उस जो पोएम में दो चीज़ें ली गई हैं, नेगेटिव चीज़ें, एक तो क्रो और दूसरा जो है हेमलॉक ट्री। हेमलॉक ट्री एक जहरीला वृक्ष होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पोएट ने, एक सेकंड में यहाँ पे क्वेश्चन निकालूँ आप लोगों के, आ, ये रहा, ठीक है ना। देखो जिन लोगों को छोटा आंसर चाहिए होता है यहाँ तक लिख सकते हो, ठीक है, और जो लोग थोड़ा सा थोड़ा सा और एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन में लिखना चाहते हैं तो ये लिख सकते हैं, ठीक है। What idea is the poet trying to convey through the poem dust of snow. देखो बच्चा, टीचर जो होता है छोटे आंसर लिखाने की कोशिश करता है, लेकिन आपकी बोर्ड की क्लास है तो कई बार क्वेश्चन पाँच नंबर में भी आ सकता है, ठीक है? कई बार आपसे कहा जा सकता है कि समरी लिखो पूरी पोएम की, है ना? तो यहाँ पे थोड़ा सा इसीलिए थोड़ी थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन कई बार ज़्यादा लिखवा देती हूँ मैं। Generally hemlock tree and crow are used for negative reference, negativity को शो करते हैं। But the poet use them beautifully to portray that inauspicious, ठीक है, अशुभ, अशुभ होता है इसका मतलब, अभूत लिख दिया, अशुभ। Things can bring joy and happiness too, ठीक है। तो यहाँ पे one must not take thing for granted and should be open and accept whichever way the nature chosen to bless him. मतलब ज़रूरी नहीं है कि नेगेटिव चीज़ें एक इंसान के लिए जो नेगेटिव है दूसरे के लिए भी नेगेटिव हो। हो सकता है एक नेगेटिव चीज़ आपको पॉजिटिव मीनिंग दे रही हो, है ना। तो यहाँ पे पोएट ये रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बच्चा ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप सो आपने डस्ट ऑफ स्नो को एंजॉय किया होगा, स्पेशली जो ये मीनिंग दे रही है, ठीक है बच्चा। एंड uh, कमेंट करके uh, मुझे बताते रहा करो। आपको कमेंट करना है, आज का कमेंट क्या है, आपको कमेंट करना है इस पोएम के पोएट का नाम, ठीक है, पोएट कौन थे इस पोएम के, ठीक है, सभी बच्चे कमेंट करेंगे। एंड चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, have a nice day, may God bless you. अच्छे से पढ़ते रहो, हंसते रहो, आगे बढ़ते रहो।